आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर सर्दियों के लिए हाफ Collar Suit की cutting और stitching करना सिखाएंगे। तो यहाँ पर मैंने कपड़ा लिया है और ये कपड़ा हमारा ऊनी है और यहाँ पर मैंने सलवार का कपड़ा लिया है। तो सलवार किस तरह से बनाते हैं तो उसकी हम अलग से वीडियो बनाएंगे। तो पहले हम यहाँ पर cutting करेंगे। तो पल्ले को हमें अच्छे से फोल्ड करके बिछाना है। और यहाँ पर हमें आधा इंच पर निशान लगा देना है। और सूट हमारा हाफ collar है तो इसीलिए शोल्डर की चौड़ाई हमें सात इंच रखनी है। तो सात इंच पर निशान लगा देंगे और आर्मोल की लंबाई भी सात इंच रखेंगे तो यहाँ पर भी निशान लगा देंगे। और यहाँ पर हमें एक इंच पर गोलाई कर देना है और यहाँ पर पीछे वाले पल्ले के लिए डेढ़ इंच पर गोलाई कर देंगे। और सीने की चौड़ाई हमारी सत्रह इंच है तो सत्रह को आधा करेंगे तो साढ़े आठ इंच पर हमें निशान लगा देना है। और यहाँ पर हमें क्या करना है, चाक का निशान लगाना है। तो लंबाई में हमें तेरह इंच पर निशान लगाना है और कमर के लिए साढ़े छः इंच पर निशान लगा देंगे और इस तरह से सीधी लाइन खींचेंगे। और हिप की चौड़ाई हम यहाँ पर रखेंगे सत्रह इंच, तो सत्रह को आधा करेंगे तो साढ़े आठ इंच पर निशान लगा देंगे और दो इंच का सिलाई मार्जिन लेंगे। यहाँ पर हमने थोड़ा सा कपड़ा ज़्यादा लिया है, इससे हमारा cutting करने में आसानी होगी। और कमर की चौड़ाई हमारी पंद्रह इंच है तो पंद्रह को आधा करेंगे तो साढ़े सात इंच पर निशान लगा देंगे और दो इंच का सिलाई मार्जिन लेंगे। यहाँ पर भी हमें दो इंच का मार्जिन लेना है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने निशान को लगा दिया है। अब हम यहाँ पर नीचे की तरफ चलते हैं और घेर की चौड़ाई भी हम यहाँ पर सत्रह इंच रखेंगे तो सत्रह को आधा करेंगे तो साढ़े आठ इंच पर निशान लगा देंगे और दो इंच का सिलाई मार्जिन लेंगे। फिर इस तरह से दोनों निशान को मिला देंगे। यहाँ पर भी एक सीधी लाइन खींचेंगे। तो यहाँ पर मैंने निशान लगा दिया है। अब हम यहाँ पर cutting करेंगे। तो हमने cutting कर दिया है। अब हम यहाँ पर पीछे वाले पल्ले को हटा देंगे और आगे वाले पल्ले को हमें दोबारा से फोल्ड कर देना है।
और आगे की साइड हमें जो हमारी डेढ़ इंच की गुलाई है तो यहाँ पर हमें आधा इंच पर इस तरह से कटिंग कर देना है। तो यहाँ पर हमारी आगे वाले पल्ले पर एक इंच की गुलाई रहेगी, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये बात का ध्यान रखना है। और यहाँ पर बीच सेंटर पर कट लगा देंगे। फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, जहाँ पर हमने कट लगाया है वहाँ से इसको फोल्ड करेंगे और दूसरी तरफ भी फिटिंग वाला निशान लगा देंगे। तो हिप की साइड से हम यहाँ पर सत्रह इंच पर निशान लगाएंगे और कमर की साइड से हमें पंद्रह इंच पर निशान लगाना है। और सीने की साइड से भी हम यहाँ पर सत्रह इंच पर निशान लगा देंगे और इस तरह से तीनों निशान को मिला देंगे। फिर हम यहाँ पर बाजू की कटिंग करेंगे। तो जो हमारा साइड में कपड़ा बचा था उसमें से हमें बाजू निकाल लेनी है। तो कपड़े को इस तरह से फोल्ड करेंगे। अब हम यहाँ पर इसको एक बार और फोल्ड करेंगे और नीचे की तरफ हम यहाँ पर एक या डेढ़ इंच का मार्जिन लेंगे। तो यहाँ पर निशान लगा देंगे और बाजू की मोरी हम यहाँ पर पाँच इंच रखेंगे। तो यहाँ पर भी निशान लगा देंगे और यहाँ पर हमें मार्जिन देना है दो इंच का। फिर हम यहाँ पर बाजू की लंबाई नापेंगे। तो यहाँ से छोड़ के हम यहाँ पर बाजू की लंबाई सत्रह इंच रखेंगे, आधा इंच का मार्जिन लेंगे और यहाँ पर तीन इंच पर निशान लगाकर इस तरह से बाजू की गुलाई करेंगे। और बाजू की चौड़ाई हमें आठ इंच लेनी है तो यहाँ पर निशान लगाएंगे और दो इंच का सिलाई मार्जिन लेंगे। फिर इस तरह से दोनों निशान को मिला देंगे। तो हमने निशान लगा दिया है। अब हम यहाँ पर इसी निशान से कटिंग करेंगे। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, आगे की साइड हल्की सी गहराई देंगे। ये वाला हिस्सा हमारा आगे की तरफ रहेगा तो यहाँ पर कट लगा देंगे। तो हमारी बाजू की कटिंग हो गई है। अब हम यहाँ पर गले की पट्टी कटिंग करेंगे। तो पेपर पेस्टिंग को इस तरह से फोल्ड करेंगे और हाफ कॉलर हमारा गला है तो इसीलिए गले की चौड़ाई हमें ज़्यादा रखनी होती है। तो गले की चौड़ाई हम यहाँ पर सात इंच रखेंगे, सात को आधा करेंगे तो साढ़े तीन इंच पर निशान लगा देंगे और यहाँ से गले की लंबाई नापेंगे। गले की लंबाई हमें साढ़े पाँच इंच रखनी है, आधा इंच का मार्जिन लेंगे तो छः इंच पर निशान लगा देंगे। इस तरह से हमें बॉक्स बना देना है और बॉक्स बनाकर गोलाई करेंगे। गले की पट्टी एक इंच चौड़ी रखेंगे तो यहाँ पर निशान लगा देंगे और इसी निशान से हमें कटिंग कर देना है।
यहाँ पर कट लगा देंगे और दूसरी तरफ भी हमें निशान लगा देना है। तो यहाँ पर मैंने गले की पट्टी कटिंग करी है। तो यहाँ पर मैंने एक पट्टी ली है और इसके ऊपर हम यहाँ पर गले की पट्टी रखेंगे और जहाँ पर हमारा निशान लगा है तो उसी निशान के ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। और उसके बाद में हमें बचे हुए कपड़े की कटिंग कर देना है। फिर हम यहाँ पर इसको फोल्ड करेंगे और बीच सेंटर पर हमें निशान लगा देना है। यहाँ पर कट लगा देंगे। फिर हम यहाँ पर सूट को लेंगे और इसको हमें इस तरह से फोल्ड करना है। सीधी तरफ से हम यहाँ पर फोल्ड करेंगे और बीच सेंटर पर हमें निशान लगा देना है। फिर हम यहाँ पर इसको सीधा ही रखेंगे और इसके ऊपर हम यहाँ पर गले की पट्टी रखेंगे। दोनों कट को मिलाकर रख लेना है और रखने के बाद हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। फिर हम यहाँ पर एक दाब सिलाई लगा देंगे। अब हम यहाँ पर इस गले की पट्टी को उल्टी तरफ से फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके हमें सिलाई लगानी है। सिलाई हम यहाँ पर बड़ी लगाएंगे क्योंकि यहाँ पर हमें तुरपाई करना होता है। तो कुछ इस तरह से मैंने गले को तैयार किया है, देखिए आप लोग देख सकते हैं। अब हम यहाँ पर पीछे वाले पल्ले को लेंगे और इसकी सीधी साइड ऊपर रखेंगे और आगे वाले पल्ले की सीधी साइड हमें नीचे की तरफ रख लेना है और आधा इंच का मार्जिन छोड़ के शोल्डर से लेंगे। इसमें हमें डबल सिलाई लगानी है। फिर हम यहाँ पर collar से लेंगे तो इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे और पीछे वाले पल्ले पर कट लगा देंगे और collar की चौड़ाई हम यहाँ पर साढ़े पाँच इंच रखेंगे तो यहाँ पर ग्यारह इंच आएगा। तो यहाँ पर मैंने पट्टी को लिया है तो इसकी चौड़ाई ग्यारह इंच है और लंबाई दो इंच है। अब हम यहाँ पर इसको फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हमें इस तरह से कटिंग कर देना है। फिर हम यहाँ पर कपड़े को लेंगे और इसके ऊपर collar वाली पट्टी रखेंगे और नीचे से फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे। तो हमने सिलाई को लगा दिया है। अब हम यहाँ पर एक पट्टी और लेंगे और इसके ऊपर इस वाली पट्टी को रख देंगे और यहाँ पर ऊपर की तरफ हमें सिलाई लगा देनी है।
बची हुई पट्टी की कटिंग करेंगे और इसको सीधा करके यहाँ पर नीचे की तरफ भी हल्का सा फोल्ड करेंगे और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। ऊपर की तरफ भी हम यहाँ पर इस तरह से दाब सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने कॉलर की पट्टी सिली है, इसको बराबर करेंगे और बीच सेंटर पर निशान लगा देंगे। फिर हम यहाँ पर सूट खोलेंगे और इसमें बीच सेंटर पर जो हमारा कटा है तो वहाँ पर निशान लगा देंगे और इसको तरह से फोल्ड करेंगे। फिर हम यहाँ पर कॉलर खोलेंगे और इसको सीधा रखेंगे। तो यहाँ पर दोनों निशान को मिलाकर रख लेना है और रखने के बाद हम यहाँ पर इसको फोल्ड करके यहाँ पर आधी साइड में हमें कॉलर को सिल लेना है। यहाँ पर हमें डबल सिलाई लगा देनी है। तो हमने एक तरफ से कॉलर को सिल लिया है और इसी तरीके से हम यहाँ पर दूसरी तरफ भी बराबर करके कॉलर को सिलेंगे। तो यहाँ पर मैंने दूसरी तरफ भी कॉलर को सिल लिया है। अब हम यहाँ पर इसको बराबर करेंगे और सूट की फिटिंग करेंगे। तो जहाँ पर हमारा निशान लगा है ना, तो उसी निशान के ऊपर हम यहाँ पर सिलाई को लगा लेंगे। तो एक तरफ से हमारी सूट की फिटिंग हो गई है। इसी तरीके से दूसरी तरफ भी पल्ले को बिल्कुल एक बराबर रखेंगे और फिर दूसरी तरफ भी फिटिंग कर लेते हैं। यहाँ पर भी हमें सिलाई निशान के ऊपर ही लगानी है। तो हमारी दोनों तरफ से फिटिंग हो गई है। इसमें हमें छोटे-छोटे कट लगा देना है, इससे हमारे जो फुचने हैं वो नहीं निकलेंगे। दोनों तरफ से हम यहाँ पर कट लगा देंगे। फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, नीचे की तरफ जो मैंने मार्जिन लिया था तो उतना हमें फोल्ड करना है इस तरह से, और फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे। सिलाई यहाँ पर हमें बड़ी लगानी है क्योंकि यहाँ पर हम तुरपाई करेंगे। तो एक तरफ से मैंने सिलाई लगाई है, इसी तरीके से दूसरी तरफ भी सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने दूसरी तरफ भी सिलाई लगा दी है। अब हम यहाँ पर चाक को सिलेंगे। तो कपड़े को दो बार फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके हमें सिलाई लगा देनी है। तो एक तरफ से मैंने चाक को सिल लिया है। अब हम यहाँ पर दूसरी तरफ भी चाक को सिल लेते हैं।
तो यहाँ पर मैंने दोनों तरफ से चाक को सिल लिया है। तो अब हम यहाँ पर बाजू सिलेंगे। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, थोड़ी सी सिलाई उधेड़ देंगे बाजू सिलने के लिए। फिर हम यहाँ पर बाजू को लेंगे और बाजू को पहले हम यहाँ पर नीचे से फोल्ड करके सिलाई लगा देते हैं। तो यहाँ पर हम छोटी सिलाई लगाएंगे क्योंकि इसमें हमें तुरपाई नहीं करनी है। तो हमने सिलाई को लगा दिया है। अब हम यहाँ पर सूट को लेंगे और बाजू को लेंगे। तो बाजू में जो हमारा कट है वो कट हम यहाँ पर शोल्डर के बीचों बीच रखेंगे और इस तरह से नाप के हमें बाजू को सिल लेना है। फिर हम यहाँ पर बाजू की फिटिंग करेंगे। तो जहाँ पर हमारा निशान लगा है उसी निशान के ऊपर हम यहाँ पर सिलाई को लगा देंगे। इसमें भी हम यहाँ पर साथ में ही कट लगा देंगे और इसी तरीके से हम यहाँ पर दूसरी बाजू सिलेंगे। तो यहाँ पर मैंने दूसरी बाजू को भी सिल लिया है और इस तरह से हमारा हाफ कॉलर सर्दियों के लिए सूट सिलकर तैयार हो गया है। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जो हमारी आने वाली वीडियो है वो आप लोग को सबसे पहले मिलेगी। तो मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।